नमस्कार दोस्तों, अभी अभी जस्ट टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर जो वुमेन बैडमिंटन सिंगल का सेमीफाइनल समाप्त हुआ है एंड I am sure कि आप में से बहुत से लोग इसको देख रहे होंगे, पूरा भारत देख रहा था और हम चाहते थे कि जो PV Sindhu हैं वो फाइनल में पहुंचे और गोल्ड जीतकर इस बार आए, क्योंकि पिछले बार रियो में वो सिल्वर जीती थी। लेकिन यहां पर हमें डिसअपॉइंटमेंट हुआ है क्योंकि PV Sindhu लगातार दो सेट में चाइनीज ताइपेई की जो ओपोनेंट हैं उनसे हार गई हैं और आप यहां पर स्कोर देख सकते हो 21-18 और 21-12। अब आप में से जो भी लोग बैडमिंटन खेलते होंगे, थोड़ा बहुत जानते होंगे, मैं खुद काफ़ी खेलता था बैडमिंटन। तो यहाँ पर क्या हुआ है कि जो चाइनीज ताइपेई हैं काफ़ी हद तक उन्होंने डोमिनेट किया था। आपने देखा होगा जो पहला सेट था उसमें तो चलो थोड़ा बराबरी का था, लेकिन सेकंड सेट में पूरी तरह से जो चाइनीज ताइपेई हैं उन्होंने डोमिनेट किया और ये लगातार दो सेट में जीत गई। बहुत ही कमाल का ये पूरा बैडमिंटन उन्होंने खेला था और कंप्लीट यहाँ पर उनको पॉइंट्स जाता है इस पूरे मैच को जीतने के लिए। I think कि PV Sindhu को अभी और काफ़ी मेहनत करना पड़ेगा। इस तरह के जो प्लेयर्स हैं काफ़ी उन्होंने भी, क्योंकि ये जो चाइनीज ताइपी है, let me tell you कि ये लगातार इनका तीसरा ओलंपिक्स था और ये भी कोशिश कर रही थी कि एक मेडल जीत कर आए। अभी तक ये कोई मेडल जीती नहीं थी और लेकिन फाइनली जिस प्रकार का इन्होंने गेम खेला है ये फाइनल में चली गई और चाइना के साथ कॉम्पिटिशन होगा। और भारत की जो PV Sindhu हैं उनका भी चाइना के ही साथ कॉम्पिटिशन है ब्रॉन्ज मेडल के लिए। Let's see कि क्या होता है एंड होप करते हैं कि बेस्ट हो। लेकिन जब ये पूरा बैडमिंटन का मैच चल रहा था टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर, मेरे मन में एक लगातार सवाल आ रहा था एंड I am sure कि आप में से भी कई लोग सोच रहे होंगे कि PV Sindhu के साथ जो कोच हैं वो इस बार Pullela Gopichand नहीं है, क्योंकि अभी तक जितने भी मैचेस आपने देखे होंगे जहां पर PV Sindhu खेलती आ रही हैं, जो भी इंटरनेशनल मैचेस हैं, हमेशा से जो Pullela Gopichand है, जो हमारे नेशनल कोच हैं, चीफ कोच हैं बैडमिंटन के, वो हमेशा से PV Sindhu के साथ रहते थे। लेकिन इस बार आपको साउथ कोरियन कोच देखने को मिलेंगे। तो मेरे मन में सवाल था कि आखिर ऐसा क्या हुआ अचानक से कि ये साउथ कोरियन कोच कैसे हैं, तो इसके बारे में मैंने थोड़ा पता लगाया और यही मैं आपको बताना चाहता हूं कि एग्जैक्टली क्या कारण की वजह से Pullela Gopichand इस बार टोक्यो ओलंपिक्स में PV Sindhu के साथ नहीं थे। तो इसके बारे में हम जानेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि जो लोग StudyIQ को सपोर्ट करना चाहते हैं, आप जहां पर वीडियो देख रहे हो उसके जस्ट नीचे ज्वाइन का बटन है, आप StudyIQ को बहुत ही कम दामों में यहां पर सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए, जो Pullela Gopichand है वो कोई इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है। बेसिकली उन्होंने कई, कई सारे अवार्ड्स वगैरह जीते हैं। 1999 में अर्जुना अवार्ड उन्होंने जीता था, आगे चलकर गुरु द्रोणाचार्य जो अवार्ड है वो भी उन्होंने जीता। और जितने भी आज के डेट में आप शटलर्स देख रहे हो ना, उनके सक्सेस में काफी बड़ा इनका रोल रहा है, चाहे ओलंपिक्स हो या फिर ग्लोबली कोई भी बड़ा टूर्नामेंट हो, उसमें उन्होंने हमेशा से पार्टिसिपेट किया है। जितने भी बेस्ट शटलर्स हैं भारत में इस समय, उनको ट्रेन किया है, उनको मेंटर किया है। आपको याद होगा साइना नेहवाल जब 2012 में लंदन में ब्रॉन्ज मेडल जीती थी ओलंपिक्स के अंदर, वहां पर भी उनको मेंटर किया गया था Pullela Gopichand के द्वारा। और आगे चलकर रियो में जब सिल्वर मेडल जीता गया PV Sindhu के द्वारा, उस समय भी वो उनको मेंटर कर रहे थे। और उसके बाद लगातार वो मेंटरिंग चल रही थी काफी लंबे समय से। यहां पर जो PV Sindhu का सक्सेस है हम कह सकते हैं गोपीचंद के का भी एक काफी बड़ा हिस्सा है। लेकिन एक बहुत बड़ा शौक आया था, मैंने तो मुझे उस समय पता नहीं था, लेकिन जब मैं इसके बारे में देखा कि यहां पर जो PV Sindhu हैं उन्होंने डिसाइड किया कि जो टोक्यो ओलंपिक्स हैं वो यहाँ पर जो साउथ कोरियन कोच हैं पार्क तेई सैंग, उनके साथ यहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगी और वो उनको पिछले कुछ समय से ट्रेनिंग दे रहे थे। बेसिकली जो गोपीचंद की अकेडमी है, जो नेशनल अकेडमी है, उसको उन्होंने छोड़ा और हैदराबाद के अंदर जो गच्ची बाउली स्टेडियम है वहां पर साउथ कोरियन कोच के साथ वो ट्रेनिंग लेना स्टार्ट की। और इसका रीजन क्या है, बेसिकली मैंने इसके बारे में पता लगाया तो पता चला कि 2019 में क्या हुआ था, Pullela Gopichand के अंदर काफी ज्यादा वर्कलोड आ गया था और जितने भी टॉप प्लेयर्स हैं देश के अंदर बैडमिंटन से, उनको लगातार वो ट्रेनिंग दे रहे थे। इसकी वजह से क्या हुआ कि सिंधु के ऊपर, PV Sindhu के ऊपर जो स्पेशल फोकस देना चाहिए था अकेले, वो उतना नहीं हो पा रहा था। तो PV Sindhu और बाकी के कुछ टॉप फीमेल जो शटलर्स हैं उनको बोला गया कि किम जी ह्यून के साथ आप ट्रेनिंग करिए, उनके अंडर में आप ट्रेनिंग करेंगे। और किम जी ह्यून अगर आप देखोगे तो इन्होंने मार्च 2019 में ही इंडियन बैडमिंटन को ज्वाइन किया था, क्योंकि इंडियन बैडमिंटन के अंदर आपको बहुत सारे कोच मिलेंगे, लेकिन जो चीफ कोच थे वो Pullela Gopichand ही थे। तो आगे चलकर यहाँ पर किम जी ह्यून जो है ज्वाइन करते हैं और उनके अंडर में उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई थी PV Sindhu की और भी कुछ फीमेल प्लेयर्स की। और उसके बाद ऐसा लगा कि काफी अच्छा वो कर पा रही हैं उनके अंडर में। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो वर्ल्ड चैंपियनशिप टाइटल उसी साल में 2019 में PV Sindhu जीत जाती हैं और ये पहली बार कोई, कोई इंडियन है जो ऐसा कर पा रहा था, तो ये काफी बड़ा एक अचीवमेंट था। तो ऐसा लग रहा था कि काफी अच्छे से वो उन कोच के अंडर में जो है प्ले कर पा रही हैं, खेल पा रही हैं। फिर आगे चलकर क्या होता है कि ये जो कोच हैं किम जी हुन, ये रिजाइन कर देते हैं 2020 में। उसके बाद एक और कोच होते हैं सैंग, जो कि प्रेजेंट में अभी कोच हैं, जो कि Tokyo Olympics गए हुए हैं। सैंग जो है साउथ कोरियन कोच हैं, वो यहां पर अपॉइंट कर दिए जाते हैं और उनके अंडर में जो PV Sindhu हैं वो यहां पर ट्रेनिंग लेना स्टार्ट करती हैं। और उसी बीच क्या आता है, अब टीवी में, मैगजीन्स में अलग-अलग जगह यहां पर रूमर्स फैलने लग जाता है कि जो नेशनल बैडमिंटन कोच हैं Pullela Gopichand और PV Sindhu के बीच में शायद, अ, कुछ खटास होगा, कुछ, अ, अच्छा नहीं चल पा रहा है। और ये सा-, सारी खबर तब आई जब, अ, PV Sindhu London चली गई थी अक्टूबर 2020 में। इनफैक्ट उनके जो फादर हैं पीवी रमन्ना, उनका भी कुछ बयान आया था कि जो गोपीचंद हैं वो पूरी तरह से फोकस नहीं कर पा रहे हैं PV Sindhu के ऊपर, इसलिए यहां पर आगे चलकर क्या हुआ, PV Sindhu ने, अ, जो नेशनल एकेडमी है वो शायद छोड़ दिया। और यहां पर इनफैक्ट PV Sindhu को, अ, खुद से बयान देना पड़ा, क्योंकि काफी रूमर्स फैल रहा था, उनको खुद से बयान देना पड़ा कि मेरा गोपीचंद के साथ कोई डिफरेंस नहीं है, मुझे सब कुछ फैसिलिटीज यहां पर मिल रहा था। आप देख पाओगे ये 2021 का ही बयान है, ये PV Sindhu ने इसी साल के स्टार्टिंग में दिया था। तो फाइनली क्या होता है कि जो PV Sindhu हैं वो मार्च में तय करती हैं कि वो गोपीचंद की एकेडमी छोड़ देंगी और जो साउथ कोरियन कोच हैं सैंग, उनके साथ यहां पर उनके अंडर में ट्रेनिंग लेंगी। और यही कारण है जिसकी वजह से आज Tokyo Olympics के अंदर Pullela Gopichand हमें नहीं दिख रहे थे और ये जो कोच हैं उनके साथ वो ट्रेनिंग करके यहां पर PV Sindhu खेल रही थी। तो मैं जस्ट यहां पर क्लैरिफिकेशन दे दूं कि, अ, देखो मीडिया वगैरह में अलग-अलग चीजें चलती रहेंगी, हमें उससे कुछ ऐसा करना नहीं है, लेकिन हाँ PV Sindhu ने बयान दे दिया था कि, अ, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था। शायद यही लगता है कि गोपीचंद के ऊपर काफी ज्यादा प्रेशर था और भी लोगों को ट्रेन करने का, लेकिन PV Sindhu को शायद हो सकता है और ज्यादा फोकस की आवश्यकता थी, इसलिए वो एक अलग से कोच चाहती थी। तो मे बी यही कारण मुझे लग रहा है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों, मैंने सोचा कि आपको भी इसके बारे में बताऊं क्योंकि मैंने खुद इसके बारे में कई बार सोचा कि ऐसा अचानक से Pullela Gopichand जो है वो क्यों नहीं है साथ में। तो ये पूरा मामला है दोस्तों। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए बैडमिंटन से रिलेटेड। ये जो शटल कॉक होता है जो फेदर वाले होते हैं, एक तो प्लास्टिक वाला होता है ट्रेनिंग वगैरह के लिए, ये आपका जब नॉर्मल गेम्स में खेला जाता है तो इसमें जो फेदर्स लगे रहते हैं ये कितनी संख्या होती है फेदर्स की, क्या आप बता सकते हो? ये जो फेदर्स निकले हुए हैं इनकी कितनी संख्या है यहाँ पर? और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आ सकते हैं, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड करिए और जैसा मैंने बताया आपको ज्वाइन का बटन आप क्लिक करके StudyIQ को सपोर्ट कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.